अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. एक न्यू रेसिपी के साथ मैं आप सबको welcome कहती हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही Crispy Potato zinger की रेसिपी। आपने चिकन zinger की रेसिपीज़ तो बहुत सी ट्राई की होंगी, लेकिन ये पोटैटो zinger बहुत ही खाने में टेस्टी है और बहुत ही क्रिस्पी, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चैनल पर न्यू है सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोज़ के सारे नोटिफिकेशन आपको मिलें। चलिए जल्दी से ये बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने बेबी पोटैटोज़ ले लिए थे, उनको अच्छी तरह से वॉश कर लिया था। जो आलू छोटे छोटे साइज़ के होते हैं ये वही वाले हैं। इन आलूओं का मैंने छिलका भी रिमूव नहीं किया, बस जहाँ से मुझे ज़रूरत महसूस हुई थी वहाँ से मैंने इन्हें अच्छी तरह से साफ़ कर दिया था, अच्छी तरह से वॉश करके कट कर लिया है। आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं कि थोड़ा सा इसको मोटा रखेंगे और इसे नमक वाले पानी में आपने डिप करके रख देना है। चलिए अब इसकी कोटिंग बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैदा ले लेंगे। मैदा यहाँ पर मैं 2 कप के बराबर यूज़ करूँगी। मैदे को पहले छान लीजिएगा, उसके बाद यूज़ कीजिएगा। और इसके बाद अब हमने स्पाइसेस डालने हैं। तो सबसे पहले नमक ऐड कर लेते हैं। नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक ऐड कीजिएगा, जितना आप लाइक करते हैं उस हिसाब से ऐड कर लेंगे। साथ इसमें ऐड कर देंगे पिसी हुई लाल मिर्च, जिससे कलर बहुत अच्छा आएगा, अच्छा सा फ्लेवर आएगा। चाट मसाला ऐड करेंगे, ज़रूर ऐड कीजिएगा, बहुत स्पाइसी से हमारे ये चिप्स बनेंगे। साथ इसमें ऐड कर लेंगे गार्लिक पाउडर। अगर आपके पास ये नहीं है तो फ्रेश गार्लिक यूज़ कर लीजिएगा। और इसके साथ मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा धनिया पाउडर। ये सारे स्पाइसेस जितने भी मैंने ऐड किए हैं तकरीबन हमारे घर में हर वक्त ही मौजूद होते हैं। साथ इसमें ऐड कर देंगे ऑरेंज फूड कलर, ये मैंने 2 पिंचेस के बराबर ऐड किया है, जिससे अच्छा सा कलर आएगा। अगर आप ऐड नहीं करना चाहते तो स्किप कर दीजिएगा। मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे मैदे में और इसके बाद अब हम इसमें एक अदद अंडा डालेंगे। अंडे से बहुत ही फ्लफ़ी सा जो है क्रिस्प आएगा और जो बैटर है वो आलू के ऊपर स्टे करेगा। तो एक अदद अंडा ले लेंगे, इसमें ऐड कर देंगे और पहले अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, उसके बाद हम पानी ऐड करेंगे। इसकी थिकनेस आपने बिल्कुल भी मिस नहीं करनी और जो भी मैं लिक्विड रेडी करूँगी उसकी परफेक्ट रेशो भी मैं आपके साथ मेंशन कर दूँगी, तो आपने वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। तो थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें पानी ऐड करते जाएंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। एकदम से ज़्यादा पानी अगर ऐड कर देंगे तो ये बहुत ही लिक्विड सा बन जाएगा। हमें इस तरह का बैटर चाहिए जो आलू के ऊपर स्टे करे। आलू जो है वो ख़ुद भी अपना पानी छोड़ते हैं, इस वजह से इसका जो बैटर है वो थोड़ा सा थिक होना चाहिए। तो थोड़ा थोड़ा करके मैं पानी ऐड करती जाऊंगी और इसकी परफेक्ट कंसिस्टेंसी भी आपके साथ शेयर करूंगी। तो यहाँ पर मैंने बहुत अच्छे से इसकी मिक्सिंग कर ली है। आप देख सकते हैं इसमें कोई भी लम्स वगैरह नहीं है और ये स्पून के ऊपर स्टे कर रहा है, तो समझिए बहुत ही बेस्ट ये बना है।
तो चलिए अब हमने नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलना है। zinger बनाने के लिए हमें यहाँ पर चाहिए होगा ड्राई मैदा। क्वांटिटी थोड़ी कम ही ली है मैंने, तकरीबन 2 कप के बराबर। इसमें भी नमक ऐड कर लेंगे ताकि ये फीका फीका ना लगे। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और कोई भी स्पाइसेस ऐड नहीं करेंगे क्योंकि काफ़ी हद तक स्पाइसेस हमने मिक्सचर में ही ऐड कर लिए हैं। अब कोटिंग करना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर एक एक पोटैटो को उठाते जाएंगे, डिप करते जाएंगे और इसके ऊपर हमने ड्राई मैदा लगाना है। ड्राई मैदा किस तरह से लगाएंगे, पहले 3 से 4 आलू मैं अच्छी तरह से डिप करके इसके ऊपर रख दूंगी और उसके बाद हम अच्छी तरह से इसके ऊपर ड्राई मैदा लगाएंगे। बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही मज़ेदार ये zinger पोटैटो बनते हैं, बच्चों के मोस्ट फेवरेट हैं। आजकल जिस तरह से वेदर बहुत अच्छा है और कुछ भी चटपटा खाने का दिल करता है तो ये रेसिपी बहुत ही बेस्ट है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ पर देखिए मैंने 3 अदद आलू ले लिए हैं और इस तरह से बहुत अच्छे से इसमें मिक्सिंग करते जाएंगे तो जो ऊपर लेयरिंग है क्रम्स की वो बहुत परफेक्ट बनती है, हाथ भी गंदे नहीं होंगे। और स्पून की मदद से अगर आप करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, लेकिन उसमें काफ़ी टाइम लग जाता है। तो ये देखिए बहुत अच्छे से मैंने मिक्सिंग कर ली है और क्रम्स जो हैं ऊपर बन चुके हैं। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो ऑयल मैंने गरम करने के लिए रखा हुआ है, जैसे ही ऑयल गरम होगा हम इन्हें ऐड करते जाएंगे, 1 बाय 1 ऐड करेंगे। और यहाँ पर ऑयल की क्वांटिटी को कम लीजिएगा। आप एक साथ भी काफ़ी सारे पोटैटोज़ के ऊपर कोटिंग कर सकते हैं और इनको फ्राई कर सकते हैं, लेकिन इनको बना कर रखिएगा नहीं, फटाफट आपने कोट करना है और फ्राई करना है। अगर बना कर रख देंगे तो पोटैटोज़ पानी छोड़ देते हैं, जिसकी वजह से कोटिंग उतर सकती है। तो बस मीडियम टू लो फ्लेम पर इनको फ्राई करते जाएंगे। जब एक साइड अच्छी तरह से कुक हो जाएगी तो टर्न कर देंगे। आप देख सकते हैं कि ऊपर कितने ज़बरदस्त से क्रम्स बनना स्टार्ट हो चुके हैं और ये zinger तो खाने में बहुत ही टेस्टी होगा, आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। इसको केचप के साथ सर्व कीजिएगा, बहुत ही बेस्ट कॉम्बिनेशन लगता है। यहाँ पर दोनों साइड बहुत ही परफेक्टली कुक हो चुकी हैं, इनको निकाल लेते हैं। तो आप देख सकते हैं किस कदर ज़बरदस्त इसके ऊपर कलर आया है और कोटिंग जो है वो बिल्कुल भी नहीं उतरी। अक्सर औकात जब हम पोटैटो zinger बनाते हैं तो कोटिंग उतरने का इशू होता है। आप सेम यही रेसिपी फॉलो कीजिएगा, इंशाल्लाह बहुत ही परफेक्ट आपका ये zinger बनेगा। तो बच्चों की मोस्ट फेवरेट रेसिपी है ये, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर घर में अचानक से मेहमान आ जाएं और कुछ भी समझ ना आए और बहुत ही सस्ता सा कुछ बनाना हो तो ये रेसिपी बहुत ही बेस्ट है, ट्राई कीजिएगा। I hope आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो काइंडली वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस के सारे नोटिफिकेशन आपको मिलें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।